हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, आपकी यूट्यूब चैनल Job India में स्वागत करता हूं। प्यारे दोस्तों, अभी आपने हमारे यूट्यूब चैनल Job India को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो। दोस्तों, आज की डेट में दो बहुत बड़ी खबर लेकर आ चुका हूं। जी हां, आप सभी लोगों के लिए, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। जैसा कि आप लोग देख सकते हो, संविदा स्वास्थ्य कर्मियों के लिए बड़ी खबर निकल के आ रही है। बिल्कुल दोस्तों, आज की डेट में सुबह सुबह दो बड़ी खबर की जानकारी हम आपको इस वीडियो में दे रहा हूं। सबसे बड़ी खबर निकल के आ रही है और आप लोग यहां पे देखोगे तो प्रभात खबर और हिंदुस्तान की बड़ी खबर निकल के आ रही है। आठ हज़ार एएनएम सहित सत्रह हज़ार स्वास्थ्य कर्मियों को होगा लाभ। संविदा स्वास्थ्य कर्मियों का 25 परसेंट तक बढ़ा मानदेय। यह जो भी यहाँ पे संविदा स्वास्थ्य कर्मी है उनके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी निकल के आ रही है। जैसा कि आप लोग देख सकते हो, इस न्यूज़पेपर में सारी इन्फॉर्मेशन दी गई है। संविदा स्वास्थ्य कर्मियों का 25 परसेंट तक बढ़ा मानदेय। इसके साथ ही प्रभात खबर की भी बड़ी खबर निकल के आ रही है। खुशखबरी, विकास आयुक्त की अध्यक्षता में बनाई गई कमेटी, राज्य के तीन लाख नियोजित कर्मचारियों का बढ़ेगा मानदेय। ये बहुत बड़ी खबर निकल के आ रही है और इस बड़ी खबर के बारे में हम आपको जानकारी देंगे। साथ ही किस राज्य से बड़ी खबर निकल के आ रही है इसकी जानकारी देंगे और किसकी किसकी सैलरी यहाँ पे 25 परसेंट बढ़ने वाली है इसकी भी जानकारी देंगे। इसके साथ ही दूसरी बड़ी खबर देखिए निकल के आ रही है, बहाली में संविदा कर्मियों को अलग से मिलेंगे 25 अंक। यह दोस्तों पशुपालन विभाग में जो है संविदा कर्मियों को अलग से 25 अंक यहाँ पे मिलने वाले हैं, तो इसकी भी जानकारी देंगे। सबसे पहले बात करेंगे जो बड़ी खबर निकल के आ रही है किस राज्य से यहाँ पे निकल के आ रही है, तो यह दोस्तों बिहार से निकल के आ रही है। जी हाँ, दोनों बड़ी खबर जो है बिहार स्टेट से निकल के आ रही है और बिहार के संविदा स्वास्थ्य कर्मियों के लिए बड़ी खुशखबरी निकल के आ रही है। ये आप लोग देख सकते हो। तो एक एक करके हम आपको इस कटिंग की जानकारी बिल्कुल प्रूफ के साथ इस वीडियो में देने वाले हैं। तो चलिए आपको लेके चलते हैं। सबसे पहले कटिंग पर बात करेंगे। देखिए, ये जो हिंदुस्तान ई पेपर की कटिंग है यह दोस्तों 20 जनवरी 2024 के न्यूज़ पेपर में आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। इसके साथ ही प्रभात खबर की दूसरी बड़ी खबर, राज्य के तीन लाख नियोजित कर्मचारियों का बढ़ेगा मानदेय। यह भी दोस्तों 20 जनवरी 2024 के न्यूज़पेपर में मिल जाएगी। और देखिए, बहाली में संविदा कर्मियों को अलग से मिलेंगे 25 अंक। यह भी दोस्तों प्रभात खबर की बड़ी खबर है और यह भी 20 जनवरी 2024 के न्यूज़पेपर में मिल जाएगी। चलिए मैं आपको एक बार प्रूफ यहाँ पे दिखा देता हूँ।
तो यहाँ पे आप लोग देखिए कटिंग है प्रभात खबर और यहाँ पे देखिए सैटरडे ट्वेंटी जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी फोर, इस तरीके से कटिंग है। तीनों बड़ी खबर जो है 20 जनवरी 2024 से निकल के आ रही है। सबसे पहले बात करेंगे संविदा स्वास्थ्य कर्मियों के लिए, जो कि हिंदुस्तान ई पेपर से अपडेट निकल के आ रही है। चलिए उस कटिंग को सबसे पहले देख लेते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आप लोग देख सकते हो हिंदुस्तान ई पेपर मैंने पूरी कटिंग यहाँ पे ले रखी है। 8000 एनएम सहित 17,000 स्वास्थ्य कर्मियों को होगा लाभ है। संविदा स्वास्थ्य कर्मियों का 25% तक बढ़ा मानदेय, ये बड़ी खुशखबरी निकल के आ रही है। विकास आयुक्त की अध्यक्षता वाली शासी निकाय की बैठक में हुआ निर्णय, लगभग 2500 से 5000 रुपये प्रति माह मानदेय में बढ़ोतरी होगी। ये बहुत बड़ी अपडेट है, फैसला किया गया है। पटना हिंदुस्तान ब्यूरो, राज्य में संविदा पर बहाल स्वास्थ्य कर्मियों के लिए खुशखबरी है। एनएचएम राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के तहत कार्यरत स्वास्थ्य कर्मियों को प्रतिमाह मानदेय में 10 से 25% तक की बढ़ोतरी की गई है। विकास आयुक्त विवेक कुमार सिंह की अध्यक्षता में शुक्रवार को शासी निकाय की बैठक में मानदेय बढ़ाने का निर्णय लिया गया। इस फैसले से लगभग 8000 एनएम सहित विभिन्न विभागों में यानी कि विभिन्न विभिन्न पदों के 17,000 कर्मियों को लाभ होगा। जिन कर्मियों का मानदेय कम था उसके मानदेय में 25% तक की बढ़ोतरी हुई है, जबकि पहले से जिनका अधिक मानदेय था उन्हें 10% तक की बढ़ोतरी यहाँ पे दी गई है। तो जिनकी सैलरी बहुत ही कम थी उनकी 25% यहाँ पे सैलरी बढ़ने वाली है और जिनकी सैलरी ज़्यादा थी उनकी सैलरी में 10% की बढ़ोतरी की गई है। ये बहुत बड़ी खुशखबरी है। संविदा वाले कर्मियों को न्यूनतम मानदेय 15,000 होगा। बैठक में स्वास्थ्य विभाग के सचिव सह राज्य स्वास्थ्य समिति के कार्यपालक पदाधिकारी संजय कुमार सिंह सहित वित्त और विभाग विभागों के अधिकारी भी मौजूद थे। जिन एनएम का मानदेय अभी बारह हजार पाँच सौ रुपये है उन्हें अब दोस्तों पंद्रह हजार रुपये मिलेंगे। संविदा कर्मियों के मानदेय में ढाई हजार से पाँच हजार तकरीबन की वृद्धि की गई है। स्वास्थ्य संविदा कर्मियों के मूल बेसिक एंट्री लेवल मानदेय में बढ़ोतरी की गई है। बेसिक एंट्री लेवल मानदेय में बढ़ोतरी के लिए संविदा स्वास्थ्य कर्मी लगातार सरकार से मांग कर रहे थे। स्वास्थ्य सचिव के अनुसार किसी भी संविदा स्वास्थ्य संविदा कर्मियों का मानदेय न्यूनतम मजदूरी से कम नहीं होगा। संविदा कर्मियों को उनकी योग्यता और कार्य प्रगति के आधार पर भी मानदेय में बढ़ोतरी होगी। ये बहुत बड़ी अपडेट है। बाकी अभी देखिए, अभी मूल मानदेय प्रतिमाह कितना है तो एनएम के लिए बारह हज़ार पाँच सौ रुपये है, लेकिन अब इन्हें लगभग पंद्रह हज़ार रुपये सैलरी मिलेगी।
तो देखिए पच्चीस सौ से लेकर पाँच हज़ार रुपये सैलरी यहाँ पे बढ़ने वाली है, याद रखिएगा, उसके हिसाब से आप लोग आइडिया लगा लीजिए। बाकी प्रखंड सामुदायिक उत्प्रेरक को दोस्तों बारह हज़ार रुपये सैलरी मिलती है, अब इन्हें शायद पंद्रह हज़ार पाँच सौ रुपये सैलरी मिलेगी। और लेखापाल को दोस्तों बारह हज़ार पाँच सौ रुपये सैलरी मिलती है संविदा पर, अब इन्हें लगभग पंद्रह हज़ार रुपये मिलेगी। और प्रखंड मूल्यांकन सहायक को बारह हज़ार पाँच सौ रुपये सैलरी मिलती है, अभी यह मूल सैलरी है, लेकिन अब इन्हें जो है लगभग पंद्रह हज़ार रुपये सैलरी मिलेगी। कालाजार टेक्नीशियन को बारह हज़ार जो सैलरी है अभी इस समय, अब इन्हें लगभग पंद्रह हज़ार रुपये सैलरी मिलेगी। और परिवार नियोजन परामर्शी को पंद्रह हज़ार रुपये सैलरी मिलेगी, इन्हें लगभग सत्रह से अट्ठारह हज़ार रुपये सैलरी मिलेगी। और ब्लॉक हेल्थ मैनेजर को अभी इस समय अट्ठारह हज़ार सैलरी मिल रही है। और हॉस्पिटल मैनेजर को अभी इस समय संविदा पर पच्चीस हज़ार रुपये सैलरी मिल रही है। इसी के साथ ही जीएनएम ए ग्रेड को दोस्तों, जीएनएम नर्स ए ग्रेड को अभी बीस हज़ार रुपये सैलरी मिलेगी, सैलरी मिल रही है, लेकिन जब इसकी बढ़ोतरी हो जाएगी तो अब पच्चीस परसेंट जब सैलरी बढ़ेगी तो लगभग इन्हें जो है पच्चीस हज़ार रुपये सैलरी मिलेगी। तो अभी कितनी कितनी सैलरी किसे मिलेगी इसकी जानकारी मैं आपको बाद में दे दूंगा, लेकिन अभी इस समय जितनी सैलरी मिल रही है संविदा कर्मियों को इसकी जानकारी दी गई है। डीपीएस को, सॉरी डीपीएम को बत्तीस हज़ार रुपये, बत्तीस हज़ार, बत्तीस हज़ार, डीपीएम को बत्तीस हज़ार रुपये मिल रही है। और जिला लेखा प्रबंधक को बत्तीस हज़ार रुपये मिल रही है। और बीस हज़ार रुपये जिला प्लानिंग कोऑर्डिनेटर को, और आशा को, आशा कोऑर्डिनेटर को बीस हज़ार रुपये, और डाटा सहायक को बारह हज़ार पाँच सौ रुपये, क्षेत्रीय कार्यक्रम प्रबंधक को दोस्तों तैंतालीस हज़ार रुपये, और रीजनल अकाउंट मैनेजर को पैंतीस हज़ार रुपये मिल रही संविदा पर इस समय जो है इनकी मूल मानदेय है, इनकी बिल्कुल अभी इस समय जो सैलरी मिल रही है इसकी जानकारी दी गई है। अब इन्हें कितनी सैलरी बढ़कर मिलेगी इसकी जानकारी आपको अलग से मिल जाएगी, थोड़ा सा आप लोग वेट करिए, बाकी इसे आप लोग देख लो। यही जानकारी दोस्तों प्रभात खबर में भी पब्लिश की गई है, मैं उसे भी एक बार दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए प्रभात खबर की बड़ी खबर है, इसमें भी वही जानकारी दी गई है, आप लोग पढ़ सकते हो। यहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन दी गई है, एक बार आप लोग पढ़ लेना। संवाददाता पटना, ये देखिए तीन लाख कर्मचारियों को जो है संविदा पर बहुत बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है, क्योंकि क्योंकि इनकी सैलरी यहाँ पे बढ़ने वाली है। बाकी आप लोग पढ़ लेना यहाँ पे। चलिए आखिरी दूसरी बड़ी खबर देख लेते हैं। तो देखिए दोस्तों दूसरी बड़ी खबर निकल के आ रही है, बहाली में संविदा कर्मियों को अलग से मिलेंगे पच्चीस अंक। पशुपालन व मत्स्य संसाधन विभाग ने सेवा भर्ती नियमावली दो हज़ार सात में संशोधन कर दिया है। इसके तहत अब विभाग की भर्ती में संविदा कर्मियों को अलग से अधिकतम पच्चीस अंक मिलेंगे। शेष चयन प्रक्रिया पचहत्तर अंक की होगी। संविदा पर किए गए प्रत्येक वर्ष की सेवा के लिए पाँच अंक निर्धारित किए गए, यानी कि एक साल का एक्सपीरियंस है तो आपको पाँच नंबर दिए जाएंगे, दो साल का एक्सपीरियंस है तो आपको दस नंबर दिए जाएंगे, और मैक्सिमम आपके पास पाँच साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। और अगर आपके पास पाँच साल का एक्सपीरियंस है तो आपको पच्चीस नंबर संविदा पर दिए जाएंगे। ये बहुत बड़ी खुशखबरी है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।